आंगनवाड़ी केंद्रों का किराया ससमय नहीं मिलने से आप सभी को कितनी परेशानी होती है, ये तो आप सभी को पता ही है। जैसे कि कई महीनों, कई सालों से जो आंगनबाड़ी केंद्रों का किराया है वो भुगतान नहीं किया गया है, जिसको लेकर आप सभी को मकान मालिक से भी कई बार कहा सुनी हो जाती है। तो फाइनली icds विभाग की तरफ से एक पत्र जारी किया गया है, जिसमें आपको इस वीडियो में एक अच्छी खबर मिलने वाली है कि जो आंगनबाड़ी केंद्रों का किराया है वो किस प्रकार से भुगतान किया जाएगा और कब तक इसका जो पैसा है वो आपको मिलने वाला है। आज की ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। आप लोग इस वीडियो को एंड तक जरूर देख लीजिएगा। अगर आप सभी आंगनबाड़ी बहनों को आज की ये वीडियो पसंद आती है तो आप लोग इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं उस ऑफिशियल लेटर।
तो देखिए, icds विभाग की तरफ से जो लेटर जारी किया गया है, जिसका डेट यहाँ पे आप देख पाएंगे आठ चार दो हज़ार बाईस को जारी किया गया है, जिसकी संचिका संख्या है एक हज़ार छः सौ पचास। इस लेटर को जारी करने वाले हैं निदेशक icds और ये लेटर सभी जिला प्रोग्राम पदाधिकारी को जारी किए गए हैं, यानी कि पूरे बिहार के जितने भी आंगनबाड़ी केंद्र हैं जो किराए पे चलते हैं उनके लिए ये लेटर काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाली है। यहाँ पे इस लेटर का जो विषय दिया गया है, जो क्लियर यहाँ पे आप लोग समझ पाएंगे कि आंगनबाड़ी केंद्र किराया भुगतान करने के संबंध में। तो देखिए, इससे संबंधित एक और पत्रांक जो जारी किया गया था निदेशालय की तरफ से इकतीस आठ दो हज़ार अठारह को, जिसमें कि आंगनबाड़ी केंद्रों का जो किराया है वो लगभग एक हज़ार रुपये ग्रामीण क्षेत्रों के लिए दिए जाते हैं और जो चार हज़ार रुपये है वो शहरी क्षेत्रों के लिए जो निदेशालय का पत्रांक है वो जारी करके बताए गए थे कि अब जो भी आंगनबाड़ी केंद्रों का किराया है वो इतने दर पे दिए जाएंगे। इससे पहले भी एक लेटर जारी किया गया था जिसमें इसको लेकर चर्चा की गई थी। चलिए बढ़ते हैं इस लेटर में आगे। देखिए, महाशय उपयुक्त विषय प्रासंगिक पत्र के संबंध में कहना है कि प्रायः यह शिकायत प्राप्त हो रही है कि परियोजनाओं में आंगनबाड़ी केंद्र किराया का भुगतान ससमय निर्धारित दर पर नहीं किया जाता है। यहाँ पर देख सकते हैं कि ससमय निर्धारित दर यानी कि समय पर भी नहीं मिलता है और जो निर्धारित दर है जैसे कि एक हज़ार रुपये, चार हज़ार रुपये, उसको भी नहीं दिया जाता है, जिसके कारण किराए पर संचालित आंगनबाड़ी केंद्रों के संचालन में असुविधा हो रही है। तो जो आंगनबाड़ी केंद्र का किराया है वो नहीं मिलने से असुविधा तो प्राप्त होगी ही, और जैसे कि आंगनबाड़ी केंद्र किराया भुगतान में विलंब होने से सेविकाओं का असहज स्थिति का सामना भी करना पड़ता है। निश्चित तौर पे जो भी आंगनबाड़ी सेविकाएं हैं उनको किराए का पैसा समय पर भुगतान नहीं होगा तो उनको काफ़ी परेशानी होगी तथा विभाग की छवि भी धूमिल होती है। तो देखिए, icds विभाग की तरफ से तो आंगनबाड़ी केंद्रों का जो किराया है सौ समय भुगतान हो जाता है, लेकिन जो परियोजना स्तर है वहाँ से जो आंगनबाड़ी केंद्रों का किराया है जो आंगनबाड़ी सेविकाओं को दिया जाता है तो वहाँ से केंद्रों का किराया भुगतान करने में ये लोग देरी करते हैं, जिसके कारण सेविकाओं को प्रॉब्लम होती है। अतः निकासी एवं व्ययन पदाधिकारी की व्यक्तिगत जिम्मेदारी है कि सभी प्राप्त आवंटनों को ससमय निकासी का नियम अनुसार भुगतान करना सुनिश्चित करेंगे। तो देख सकते हैं कि साफ तौर पे विभागीय अधिकारियों द्वारा ये बताया जा रहा है कि जो आवंटन का पैसा है वो समय पर भुगतान किया जाए ताकि आंगनबाड़ी बहनों को कोई भी प्रॉब्लम न आए। और नीचे यहाँ पे icds डायरेक्टर का सिग्नेचर भी देख सकते हैं। तो इस प्रकार की जो भी प्रॉब्लम चल रही थी आप सभी आंगनबाड़ी बहनों को उम्मीद जताया जा सकता है जो आंगनबाड़ी केंद्रों का किराया है वो अब ससमय भुगतान किया जाए। तो आप सभी कमेंट करके बताइएगा कि आपके जो आंगनबाड़ी केंद्रों का किराया है वो लगभग कितने सालों से और कितने महीनों से बाकी है, आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो आप सभी आंगनबाड़ी बहनों को पसंद आई हो तो आप लोग इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अन्य आंगनबाड़ी बहनों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। तो मिलते हैं किसी और नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।